नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपका अपने YouTube channel achievers online coaching में। दोस्तों, आज मैं फिर से एक बार आप लोगों के लिए नागपुरी कहनी दीदी का नाव चिट्ठी, जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा नागपुरी कहनी दीदी का नाव चिट्ठी लेकर आया हूँ। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। अंतिम तक देखने के बाद आपको लगे कि वीडियो से मैंने कुछ सीखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं की है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम लोग इस यूट्यूब चैनल में क्षेत्रीय भाषा का पूरा तैयारी करवा रहे हैं। दोस्तों, इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करते हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि हम लोग रेगुलर वीडियो दे रहे हैं। दोस्तों, आप बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं नागपुरी कहनी दीदी का नाम चिट्ठी। इकर जे लेखिका है कहें सविता केसरी। जी हाँ दोस्तों, ये सुंदर कहानी सविता केसरी कर द्वारा लिखल जाए है। इसको हम लोग एकदम विस्तार से समझने का कोशिश करेंगे। हमको लगेगा कि यहाँ पर हिंदी से समझाना चाहिए तो उस जगह मैं हिंदी से भी समझाते चलूँगा। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आप वीडियो को अधूरा देखते हैं तो कोई भी बात समझ में नहीं आएगा। अधूरा ज्ञान हमेशा हानिकारक ही होता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं नागपुरी कहानी दीदी का नाम चिट्ठी। परम पूज्य दीदी, चिट्ठी लिखते हैं तो ऊपर में लिखा जाता है, आप लोग भी कभी लिखे होंगे तो मालूम होगा, इसी को आदर देने के लिए इस तरह से लिखा जाता है। सादर जोहार, उसको प्रणाम किया जा रहा है। हम ही यहाँ बेस तरी ही, अगर ऐसा नहीं लिखूँ तो बात आगे बढ़ी नहीं खोजी से लिखे परत है, मुदा ऐसा लिखे हमके बेस नहीं बुझाते। हिने तोर चिट्ठी पढ़ के मन एक बारगी कुम्हराए जाहे। इधर आपका चिट्ठी पढ़ के मेरा मन घबरा गया है, ऐसा बोल रही है, कुम्हराए जाहे। बुझालक हमरे कर भाई में दुख और संताप कर अलावे कुछ नखे। लगता है कि हम लोग का भाग्य में दुख और पछताप करने के अलावे कुछ नहीं है। तोर चिट्ठी से जान ली भाटू रिटायर हो जा हैं और हिने हुने हो चलत हैं। वो अपना दीदी को बोल रही है कि तोर चिट्ठी से जान ली कि भाटू रिटायर हो जा हैं और हिने हुने होई चलत हैं, मतलब कि इधर उधर घूम रहे हैं। हमके ऐसन लागेला आदमी नौकरी से रिटायर भय नहीं होवे बल्कि अपन जिंदगी से रिटायर हो जाएला। वो अपना दीदी को चिट्ठी में बोल रही है कि हमके ऐसन लागेला कि आदमी नौकरी से रिटायर भय नहीं होवेला बल्कि अपन जिंदगी से रिटायर हो जाएला। रिटायरमेंट कर संगे हंसी खुशी उत्साह उमंग शोभे उकर से जुदा हो जाएला। बोल रही है चिट्ठी में कि रिटायरमेंट के साथ में हंसी खुशी उत्साह उमंग सब उससे अलग हो जाता है। तोके कैसे कहूँ, तोके घर से पैसा कौड़ी कर कतना मदद मिली, लेकिन जितना बनी हम करब। वो अपना दीदी को बोल रही है कि जितना हमसे सामर्थ्य होगा हम करेंगे। तोर बिहा घड़ी हमके तारे ई रिश्ता जेके तोय ठेला गाड़ी लखे ढकेल ढकेल के इतना दूर ले आन ले, हमके पसंद नहीं रहे। वो चिट्ठी लिख रही है, चिट्ठी में अपना बात को बता रही है अपना दीदी को कि तेरा ब्याह से हम खुश नहीं थे, हमको पसंद नहीं था, तो इतना दूर ठेला गाड़ी, एक बैलगाड़ी होता है ठेला गाड़ी, उसी की तरह ढकेल ढकेल के इतना दूर अपना रिश्ता को ले आई, हमके पसंद नहीं रहे, बोल रहे हम हमें पसंद नहीं था। तोर बिहा बेसी उमेर कर आदमी से होलक जेकर पहले से कई ठो छुआ पुता रहे और सब के सब मानसिक रोगी। वो चिट्ठी में अपना दीदी को लिख रही है कि तोर बिहा बेसी उम्र कर आदमी से होलक जेकर पहले से कई ठो छुआ पुता रहे, मतलब जिसका पहले ही शादी ब्याह हो चुका था, वो भी उसका दीदी से बहुत ज़्यादा उम्र का, और उसके जितने भी बच्चा थे सब मानसिक रोगी थे। आगे देखिए, ये बहुत ही अच्छा कहानी है, अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा दोस्तों। उ छुआ मन कहियो तो कि माई लखे नहीं बुझ होबे और कहियो तोर आत्मसम्मान के बुझे कोशिशो नहीं कर होबे। तोर चिट्ठी में ई बात कर जिक्र हमर अंदाजा पुख्ता होलक। खैर उमन लड़का है कहीं बहुत ज़्यादा नहीं पढ़े पारलें, कहियो बेस आदमी कर छाहियो नहीं मिलक, जिंदगी कर भयंकर ताप से हिने हुने होए चललें और आपन के सभ्य और दोसर कर गरीबी कर मजाक उड़ाए वाला समाज उमन के लफंगा तो बदमाश आदि कर उपमा देवे से नहीं चुकलक। खैर कोई बात नहीं, तो कहियो आपन बस से उमन के कोनो ना कहबे। वो अपना दीदी को ये बोल रही है कि खैर जो भी हुआ कोई बात नहीं, आपन बस से तो कोनो ना कहबे, कोनो काम धाम मिल गेले शायद स्थिर हो जाबे, मतलब कुछ काम धाम मिल जाएगा तो शायद वो लोग स्थिर हो जाएंगे, सुधर जाएंगे। अखन उमन के आपन कुछ होवे अपन आत्मसम्मान कर बेसी चिंता है।
हम तो तोके खाली उपदेश देवे लागली। चिट्ठी में फिर लिख रही कि हम तो तोके खाली उपदेश देवे लागली, हिने घर में बड़की माई कर बेटी कर बिया तय हो जाए। चिट्ठी में लिखती है कि इधर घर में बड़की माँ का बेटी का बियाह तय हो गया है, लड़का बेस और बेगर तिलक ले ले बियाह कर ले तैयार है। ये हमरे लिए बड़ा खुशी कर बात है। लेकिन छोटका काका काकी कर हालत बहुते खराब हो जाए। फिर बता रही है कि छोटका काका काकी कर मतलब चाचा चाची कर हालत बहुत ही खराब हो जाए। काका कर उम्र तो तो जानते ही यह तीस पैंतीस होई है, मुदा उनकर दुइयो आँख में मोतियाबिंद हो जाए। बता रही है चिट्ठी में कि उनका काका का आँख में मोतियाबिंद हो गया है। दिन होए कि रात एको नहीं सूझे, दिन की रात कुछ समझे में नहीं आ रहा है। उनके एगो चांद नियर बेटा होई है, मतलब उसका एक लड़का भी है, चांद जैसा एक ही लड़का है। कल उनके हम देख ली अपन बेटा के कोराले रहे और हाथ से उकर मुंह नाक गोड़ हाथ के छुई छुई के उकर सुंदरई के परखे चेष्टा करत रहे। उ तो मोतियाबिंद कर शिकार रहे, आँख देखे के नहीं पारत रहे, तो अपन बेटा कर गोड़ हाथ नाक मुंह के छुई छुई के उकर जो सुंदर सुंदरई है उके परखे कर कोशिश करे ना। बड़ा खराब लागलक, बुझालक भगवान उनकर हाथ के ले लेते मुदा आँख के तो दे देते। अब तो कहों आओ जाए नहीं पारें, खेती बाड़ी सब इसने बीत गेलक। अब की तो दसों ओड़िया धान नहीं हुई है। बोल रही है इस बार तो बहुत ही कम धान हुआ है। अब चिट्ठी में अपना दीदी को बता रही है। काका कर बिहा में तो तोय आए रहिस, काकी कर दमकत मुंह देखे ले और उनकर से बोले ले कतना हमरे उनकर आगे पाछे होवत रही तो कि याद तो होबे करी। वो अपना दीदी को बोल रही है कि काका का शादी में तो आए रहिस और कितना आगे पीछे हो ले तो के तो याद होबे करी। अब तो काकी के देखबे तो चिन्हे नहीं पारबे, दुई साल में सूख के कांटा हो गेलक चिंता कर मारे। वो अपना दीदी को बता रही है कि अब तो काकी के देखबे तो चिन्हे नहीं पारबे, चिंता से सूख के कांटा है गया, मतलब सूख के चिंता ऐसा घुस गया कि वो सूख के पतली हो गई। दवाई बीरो कर और उपाय करे ले कहत है मुदा पैसा नखे। काका कर स्वभाव बहुत कड़वा हो जाए, लोग कर काका कर भी स्वभाव बहुत कड़वा हो जाए रहे, कठोर। उनकर ठिन कोई जाए के नहीं खोजे। हिने गांव में नेत्र चिकित्सा शिविर लाग रहे। गांव में वह समय नेत्र चिकित्सा शिविर लाग रहे, आँख डॉक्टर मन आए रहे।
हुआ काका के के लेगी। अजब गजब आदमी और अजब गजब उमनक आँख कर रोग। शोभे के दवाई मिलक कि नहीं से के तो नहीं जानब, लेकिन काका के देलें और कहलें कि उनकर आँख कर एक ठो नस सूख जाए। मतलब डॉक्टर लोग आए थे, वो लोग आँख का दवाई दिए और बोल दिए इनका चाचा को इसका आँख का एक नस सूख गया है। हियाँ कर दवाई से बेस नहीं होई, ऑपरेशन करे होई। डॉक्टर साहब कहलें कि हियाँ कर दवाई से बेस नहीं होई, ऑपरेशन करे होई, सीतापुर लेगे होई। बड़ी उम्मीद लेके शिविर जाए रही, लेकिन कुछ नहीं होलक। काकी कहलें उनकर ठिन सोना कर एक ठो अंगूठी है। उनकर काकी बतालें कि उनकर जगह एगो सोना कर अंगूठी है, से के बेच के दवाई करब, मतलब उखे बेच के दवाई किनब, ई कहे के लागल उनकर चाची। खेतो बेचे खोजत रहें, लेकिन विपैत कर बेरा में माटियों कर मोल केहू लेवे ले तैयार न खें। मतलब कि खेत के भी बेचे खोजत रहें, लेकिन समस्या कर घड़ी में कोई माटियों कर मोल देवे के लिए तैयार नहीं होले, मतलब बहुत कम दाम में लेवे खोजत रहें। उ सोना कर अंगूठी के लेके घर में गोहाइर है। बड़की माय कर कहे है कि अंगूठी उनकर दामाद कर है के जे के नहाए के बेरा खोल के धर दे रहे और बाद में पावे नहीं कर लें। बड़की माय और काकी में भारी झगड़ा होत रहे। बड़की माय अंगूठी के आपन ठिन राख ले लें, उनकर जे बड़की माय रहे से अंगूठी के आपन जगह राख ले लें। अब करे तो का करें। घर कर माहौल पहले नियर अब नहीं रहे जाए रहे दीदी। वो चिट्ठी में लिख रही कि घर कर माहौल अब पहले नियर नखे, कोनो नखे ई घर में। छुआ मन अपन काम में दोसर दोसर ठाव चल गेलें। तोय तो जानते हिस माए बाप से झगड़ा कर के जगत कहाँ गेलक से आज तक पता नहीं लागलक। तोय तो जानते आहिस माए बाप से झगड़ा कर के जगत कहाँ गेलक आज तक पता नहीं लागलक। रोजी रोटी कर तिहा में बाबूजी और बड़ा भी घरे नहीं रहना, हुने काकी घरे रहना और तो रहल नहीं रहल बराबर। काकी और बड़की कर झगड़ा में मन बेड़ाए जाएला। सोचत रही कि तोर ठिन जाब, लेकिन बुझाएला तोर ठिन गेले कोनो फायदा नखे।
मन में किसिम किसिम कर भाव उठेला, का करूं और का नहीं करूं। बोल रही है चिट्ठी में कि मन में अलग अलग तरह का भावना उठता है, क्या करें और नहीं करें, कुछ नहीं बुझाए। खैर आगे जैसन हमके बुझाई करब, चिट्ठी कर जवाब जरूर लिखब। अपन दीदी के कहेला कि चिट्ठी कर जवाब जरूर लिखब। तोर बहिन, जे अपन बहन के लिख रहे तो नीचे लिखेला तोर बहिन। ये अपन बहन के चिट्ठी लिख रहे। बहुत ही अच्छा चिट्ठी पढ़ के मुझे तो बहुत अच्छा लगा, दिल को छू लिया। आपको कैसा लगा कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए झारखंडी जोहार, जय।